नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं हिंदी निउस कुंबले कोहली एपिसोड पर गुहा ने तोड़ी चुपपी बोले ये विवाद सी के नायरूवीनू मांग कर जैसा टीम इंदिया के कोच रह चुके अनिल कुंबले और टीम इंदिया के कप्तान विराट कोहली के बीच हुए विवाद की आंच ठंदी हो नहीं पातिक की एक नया खुलासा हो जाता है इस विवाद पर अब एक नया खुलासा रामचंद गुहा ने किया है उन्होंने इस विवाद की तुलना 1952 में हुए वीनु मांकर और कर्नल सी के नायरू विवाद से की है रामचंद गुहा सुप्रीम कोर्प द्वारा बी सी सी आई के लिए नियुक्त प्रशासकों की समिती में थे लेकिन उन्होंने छे महीने पहले इस्तीफा दे दिया था हालांकि उनके इस्तीफे की वजह साफ नहीं हो पाई थी हालांकि उन्होंने अपने इस्तीफे के समय सवाल जरूर उठाए थे रामचंद गुहा ने यहां एक कारेकरम में कहा कि भारतिय क्रिकेट टीम में अहन का तक्राव कोई नई बात नहीं है उन्होंने कहा पूर्व कोच अनिल कुम्बले और कप्तान विराट कोहली के बीच हुआ विवाद पूर्व कप्तान वीनु मांकड और पूर्व मुख्य चैन करता सी के नायरू के बीच 1952 में हुए विवाद की तरह था बांबे जिम्खाना में हुए एक कारेकरम में गुहा ने कहा मैंने प्रशासकों की समिती से छे माह पहले इस्तीफा दिया था और यह पहली बार है जब मैं लोगों के सामने क्रिकेट पर कोई बात रख रहा हूं कर्नल सी के नायरू और वीनु मांकड के बीच विवाद की एक कहानी है उन्होंने कहा नायरू चे नस्मिती के अधिक्ष थे और मांकड भारत के महान प्रिकेटर भारतिय टीम 1952 में इंग्लेंड का दोरे करना था और मांकड को लंकाशर लीग से अनुबंद की पेशकश की गई इस इतिहासकार ने कहा जब मांकड ने BCCI से कहा कि अ आश्वासन नहीं दे सकते हैं भारतिय टीम पहला टेस्ट हार गई और मांकड इसके बाद लाड़ से टेस्ट में खेले भारतिय टीम लाड़ से टेस्ट भी हार गई लेकिन मांकड ने इस मैच में 72 और 184 रन की पारी खेलने के साथ 196 रन पर 5 विकेट भी चटकाए उन्होंने कहा एक समय मुझे लगा कि कोहली और कुम्बले के बीच का विवाद 1951 से बावन में नायरू और मांकड के बीच हुए विवाद की तरह था गुहा ने हलके अंदाज में कहा कि 50 के द्रशक में प्रशासकों की चलती थी लेकिन अब खिलाडियों की चलती है उन्होंने कहा अब काफी बदलाव आया है 1952 में खिलाडियों की तुलना में चैन करताओं और मैनेजरों का ज्यादा प्रभाव था लेकिन अब उल्टा है धन्यवाद